हे गाईज वेलकम बेक टू माई यूट्यूब चनल मुवी जटा और भाई आज हम बात करने वले हैं पंचायत के तीसरे सीजन के बारे में फाइनली वो दिन आ गया है जब पंचायत का तीसरे सीजन आ चुका है लेकिन मैं सबसे पहले आप लोगों को बता दूँ के अगर आपके पास में प्राइम वीडियो का सब्सक्रिप्शन नहीं है तो भाई तुम्हारा भाई अभी आपको दिखाने का जुगार कर देगा एक सीजन से लेकर तीसरे सीजन तक का आप लिंक मांग सकते हो और फ्री ओफ कोस्ट वो आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा बस कमेंट करो और उसका लिंक आपको मिल जाएगा दस से पंदरा मिनट के अंदर पूरा सीजन देखो फूल एचली से लेकर लो पालिडियो जो आपको चाहिए बिल्कुल मिल जाएगा लेकिन अगर बात कर लें पंचायत का तीसरा सीजन भाई क्यों देखना चाहिए अगर आप इसके नए फैन हो और आपने नहीं देखे है पहले दो सीजन तो सबसे पहले आप उन्हें जाकर देख लो और आपको समझ में आ जाए बाई क्योंकि बीच में उठने का टाइम नहीं मिलेगा आपको और इस सीजन को देखना भी शुरू तब करना जब आपको इपास में टाइम हो 5-6 गंटे क्योंकि अगर आपने बीच में मिस कर दिया तो माइंड वो पंचायत पहीं लगा रहेगा कहीं और नहीं जाएगा बाई सच बता रहा हूँ मैं इस बात को क्योंकि जिस तरह की जहां से ये समझ लो जब स्टार्टिंग इस सीजन की हो रही है तो आपको ऐसा लगता ही नहीं है कि इसके दो साल जो हो चुके हैं इस सीजन को गए हुए जो हमारा सीजन 2 था और बिल्कुल वहीं से स्टार्ट कर रहे हो जो दो साल पहले हमने खतम किया था लेकिन जिस तरह से आपने ट्रेलर में देखा था सचीव जी से लेकर हमारे प्रधान जी और जो उनके साथी से और जिस तरह से उसमें एक कोमेडी का तड़का लगता रहता था कि नई से नई कैरेक्टर इंट्रिडिउस होते और पिछले वाले सीजन में जो हमारे विधायक जी थे, इस बार विधायक जी का रोल थोड़ा सा important हो गया है, क्योंकि इस बार पंचायत का तीसरा सीजन family drama ना होकर एक political drama बन चुका है, लेकिन political drama देखने में आपको पूरा मज़ा आएगा, इतना ज्यादा entertainment आपको मिलेगा क फुल मज़ा आपको इसमें आने वाला है, इसमें सिर्फ ये समझ लीजिए कि मिर्जापूर की कमी ये जो होगा है, पूरा कर रहा है पंचायत का तीसरा सीजन क्योंकि ये मिर्जापूर से पहले आ गया है, आपको वही फील आने वाली है, जो गैंग से ववासेपूर लेकर भी कोई जेल जा सकता है, कि हाँ भाई, अगर आपने नहीं देखा है, तो देख लो, लोकी को लेकर भी जेल जाएंगे, और हमारे परदान जी पर गोली कोल चला रहा है, इस चीज का भी सबसे बड़ा सवाल है, और लव स्टोरी को कैसे साइड कर सकते हैं, इस बार स से बंदे ने गजब बेजजती है वाले ने इसमें कमबैक किया है, एक X Factor बनके सामने आये हैं, और ऐसे आपने ही जो छाप छोड़ी है, कि दूसरे सीजन में आहट गए थे और पहले सीजन में जो उन्होंने कमाल किया था, यहां पर हमारी गजब बेजजती दुवारा से आपको देखने को मिल जाएगी, भाई एको एक सीन, इस सीरीज की खास बात यही है, आपको यह रियालिटी से जोड कर रखता है, और एक छोटे से गाउं से प्यार करने पर आपको मजबूर कर देता है, इस सीरीज की यही खास बात है, यही तो 2024 में इतनी बड़ी से 2023 में आई, आप उनके फैनना बनकर क्यों पंचायत के तीसरे सीजन का वेट कर रहे थे, इसलिए कर रहे थे, इसकी जो क्वालिटी है ना, वो किसी के साथ में मैच करी नहीं सकती है, यह अपने आप में एक ऐसा यूनिक आइटम बन चुका है, जिसके लिए ना, बहुत लगा हुआ हूँ, क्योंकि भाई, पूरा माइंड ग्लोइंग है, और ला जवाब है, अगर आपने इसके अभी तक नहीं देखा, तो जल्दी से कमेंट सेक्सेन में चाहिए, और तुरा दवाई कमेंट करो, आपको 10-15 मिनिक दूँग, आप बिल्कुल HD वाला चाहिए, त एच्डी करकर लिख देना, लेकिन चैनल को सब्स्राइब कर दो यार, अभी तो 1000 तो सोच लो 900 भी नहीं करवा पा रहे हो, पिछली लास्ट वीडियो पे जितना प्यार दिया, उनके लिए धन्यावाद, 10-20 भी उचे आ रहे हैं, पता नहीं क्या कर रहे हो यार, लेकिन आ पिंट दे जिया गया है, कि फोर्थ सीजन भी आपको जल्दी ही मिलेगा, दो साल का वेट नहीं करना पड़ेगा, जल्दी ही मिलेगा, इसी के साथ मैं चैनल को सब्सक्राइब करो, और मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में, धन्यावाद.